हलो दूस्तो आज आज आप सुनेंगे सर आर्थर कॉनन डॉयल की शर्लोक होंस सीरीज की एक और बहुत ही मशूर और नायाब कहानी हिंदी में इसे नाम दिया गया है नीली मनी का रहस्य तो आएए कहानी शुरू करते हैं क्रिस्मस के बाद की ये दूसरी खुशगवार सुभा थी जब मैं शर्लोक के घर पहुँचा तो वो जामोनी रंग का ड्रेसिंग गाउन पहने सोफे पर बैठा था उसके हाथ में एक बहुत ही गंदा और पुराना सा फेल्ट हैट था काफी पुराना होने के कारण वो हैट काफी सक्त हो गया था और उस पर धूल जमी हुई साफ नजर आ रही थी किसी भी हालत में वो हैट पहनने के लायक तो कताई नहीं था शर्लोक बड़ी ही गहरी नजरों से उसे देख रहा था उसके सामने एक चिम्टी और एक मैगनिफाइंग लेंस रखा हुआ था यानि कि ये साफ था कि या तो वो उस हैट की जाच कर चुका है या करने वाला है मैं जानता था जब वो किसी चीज की चानबीन में बिजी होता है तो वो किसी से बात करना पसंद नहीं करता इसलिए मैंने उससे पूछा कहीं मैं तुम्हें डिस्टर्ब तो नहीं कर रहा हूं अगर तुम कहो तुम्हें बाद में आ जाओ तुम बलकुल ठीक समय पर आए हो मेरे दोस्त मैं अपनी जाच पूरी कर चुका हूं और अब उसके बारे में विचारवे मर्श करने का समय है ये तो बढ़िया बात है लेकिन ये पुरानी धुरानी हैट है किसकी और तुम्हारे पास कहां से आई इसे लाने वाला तो कोई यहां नजर नहीं आ रहा और तुम इसकी जाच क्यों कर रहे हो अहाहा तुम तो जासूसों की तरह बाते करने लगे हो मिस्टर वाट्सन बढ़िया अरे हाँ भई तुम्हारी संगत का थोड़ा बहुत असर तो मुझ में भी आएगा ही ना कहते हुए मैं कुरसी पर बैठ गया बाहर खिडकियों पर बर्फ जमी हुई थी और बर्फ की ठंडक से बचने के लिए कमरे में आग जल रही थी होम्स ने हैट को अपने हाथ में घुमाते हुए कहा मुझे लगता है इसकी साथ एक रहस्य मई कहानी जुड़ी हुई है ये हैट है किसका ये तो अभी मैं नहीं जानता तो जो जानते हो वो मुझे बताओ मुझे लग रहा है कि ये हैट कई ऐसे संकेत दे रही है जिनके पीछे छुपे अपराध पर शायद तुम्हारी नजर है नहीं नहीं अपराध तो नहीं कह सकते शर्लॉक ने जल्दी से कहा ये कुछ ऐसा लग रहा है जैसे बड़े बड़े शहरों में रहने वाले लाखों करोडों लोगों में से किसी एक के साथ कभी कोई छोटी सी घटना हो जाती है ये हैट अपने मालिक की ऐसी ही किसी कहानी की तरफ इशारा कर रहा है लेकिन वो कहानी क्या है ये अभी मुझे समझना बाकी है अरे भई कुछ बताओगे भी या पहेलियां ही बुझाते रहोगे तुम पीटरसन को तो जानते ही होंगे कमिशनर पीटरसन हाँ जानता हूँ मैंने उनका नाम सुना है लेकिन मैं उनसे कभी मिला नहीं हूँ ये हैट मुझे उन्होंने दिया है क्या ये पीटरसन का हैट है? नहीं उनका नहीं है लेकिन उन्हें मिला है और जिन हालात में मिला है उसकी वजह से उन्हें मेरे पास आने के लिए मजबूर होना पड़ा ऐसी क्या बात है? जरा खुल कर बताओ इस हैट के साथ एक चीज और भी है ये देखो इतना कहकर शर्लॉक ने मुझे एक सफेद बतक दिखाई बतक? हाँ मेरे दोस्त ये भी पीटरसन को इस हैट के साथ ही मिली थी वो दोनों चीजों को मेरे पास ले आया मुझे लगता है कि क्यूंकि अभी क्रिस्मस का दोर चल ही रहा है तो क्यों ना हम इसे रोस्ट करने का काम पहले करें तो क्या पीटरसन ने इसे तुम्हें दावत करने के लिए दिया है? कुछ ऐसा ही समझो इतना कहकर शर्लॉक ने अपने नौकर के हाथ बतक को रोस्ट होने के लिए भेज दिया फिर उसने मुझे सारी बात बतानी शुरू की कल सुभा लगभग चार बजे की बात है कमिशनर पीटरसन किसी काम से टॉतनहाम कोर्ट रोड से गुजर रहे थे तब ही एक लंबे कदखा व्यक्ति उनके बाजू से होकर गुजरा उसके कंधे पर एक मरी हुई सफेद बतक लटकी हुई थी उस आदमी ने एक हैट भी लगा रखा था जिसे तुम अभी यहां देख रहे हो अब यहां तक पीटरसन के लिए ध्यान देने वाली कोई बात नहीं थी लेकिन जैसे ही वो आदमी थोड़ा आगे बढ़ा कुछ बदमाशों ने उसे घेर लिया ये देखकर पीटरसन रुख गए उन बदमाशों में से एक ने अपने हाथ में पकड़ी हुई छड़ी से उस आदमी का हैट पीछे को उलट दिया शायद वो उनके दल का नेता था हैट वाला आदमी अपने चारों तरफ उन बदमाशों को देखकर घबरा गया चड़ी वाले आदमी ने इस बार जब उसे मारने के लिए चड़ी ऊपर उठाई तो वो पीछे दुकान की खिड़की के शीशे से टकरा गई शीशा तूट गया और बड़ी जोर से एक आवाज हुई पीटरसन उस आदमी को बचाने के लिए दौड पड़े शीशा तूटने की जोरदार आवाज से और एक पुलिस वाले को अपनी तरफ आते देखकर बदमाश भी घबरा गए और वो आदमी भी हैट वाला आदमी अपने कंधे पर पड़ी बतक को वहीं फेक कर भाग गया सारे बदमाश भी तुरंत वहां से 9-11 हो गए जब पीटरसन ने देखा कि वे सब लोग भाग गए हैं तो उसने उस हैट और बतक को उठाया और यहां चला आया वो मुझसे ये पता करना चाहते थी कि ये चीज़ें किसकी हैं ताकि उसका पता लगा कर उसे ये लोटा दी जाएं तो क्या तुमने इन दोनों चीज़ों की जाच करके इनके मालिक का पता लगा लिया मैंने उसकता से पूछा इनकी जाच से तो एक नए रहस्य का जन्म हो रहा है कैसा रहस्य मैंने उसकता से पूछा बतक के बाएं पाउं पर एक कार्ड बंधा हुआ था उस पर लिखा था मिसिस हेंडरी बेकर के लिए होमस ने बताया तो इसमें कौन सा अनोखा रहस्य है मैंने लापरवाही से कंधे उचकाते हुए कहा उस आदमी ने जो हैट पहना था उसके अंदर अस्तर के कपड़े पर अंग्रेजी के दो अक्षर लिखें हैं H और B अब इन दोनों शब्दों से हेंडरी बेकर भी बन सकता है यानि इस हैट वाले आदमी का नाम हेंडरी बेकर हो सकता है अब समस्या ये है कि इस शहर में सैकडो हेंरी बेकर हो सकते हैं, तो कैसे पता लगे कि इन चीजों का मालिक कौन है, सही हेंरी बेकर को ढूंड कर उसकी अमानत उस तक पहुँचाना आसान काम नहीं है, और फिर बतक को तो तुमने रोस्ट होने के लिए दे दिया? वो तो मैं बाद में बताऊंगा, लेकिन मेरे ख्याल से ऐसा करना जरूरी था, तो अब तुम उस आदमी का पता लगा कर उसका हैट उस तक कैसे पहुँचाओगे? मैंने इस हैट की बारी की से जाच की है, और जाच में मैंने उसका पता लगा लिया है, मजाग कर रहे हो, हैट से भला किसी की कैसे पहँचान हो सकती है, उसी के लिए तो इस लेंस को मंगवाया था मैंने, लेकिन किवल एक हैट से किसी की पहँचान करना कैसे संभव है भला जरा इसे ध्यान से देखो मैंने हैट को उठा लिया और उसे बहुत ध्यान से देखा वो एक सधारण सा काले रंग का गोल हैट था सभी हैट गोल ही होते हैं वो बेहत गंदा था मैंने उसे चारों तरफ इधर उधर घुमा कर कई बार देखा लेकिन मुझे उसमें कोई भी ऐसी खास चीज नहीं दिखाई पड़ी जो किसी की पहचान को उजागर करती हो उस पर हैट बनाने वाली कमपनी का नाम तक नहीं लिखा था एक साइड में इंगलिश के H और B अक्षर अवश्य लिखे थे लेकिन उनसे भला क्या पता चल सकता था इसका कुछ भी मतलब हो सकता था ठोड़ी पर बांधने वाला उसका इलास्टिक भी तूटा हुआ था और हैट इतना मैला था कि कई जगह से उसके धब्बे चुपाने के लिए उस पर काला रंग लगाया गया था मैंने हैट को शर्लोक को वापस लोटाते हुए कहा मुझे तो इसमें कुछ भी खास नहीं दिखाई पड़ रहा है मेरे प्यारे दोस्त वाटसन दिखाई तो इसमें सब कुछ पड़ रहा है लेकिन तुम्हें नजर नहीं आ रहा है हाँ बाबा मालुम है मेरे पास तुम्हारे जैसी नजर नहीं है बस खुश चलो अब बताओ तुम्हें इसमें क्या दिखाई दिया उसने हैट को मेरे हाथ से ले लिया और उस हैट की विशेशताएं बताने लगा सुनो मेरे प्यारे दोस्त वाटसन इसे पहनने वाला इनसान कभी बहुत पैसे वाला रहा होगा पिछले तीन सालों तक उसकी हालत अच्छी रही होगी लेकिन अब कुछ समय से वो अपनी जिन्दगी में बुरे दोर से गुजर रहा है ये इनसान लोगों की नजरों में अपने आत्म सम्मान को बनाए रखना चाहता है इसके बाल सलेटी रंग के हैं और इसने अभी कुछ दिनों पहले ही अपने बाल कटवाएं है इसका माथा चोड़ा है और सिर बढ़ा है ये इनसान नीबू की खुश्बू वाली क्रीम लगाता है ये अपनी पत्नी को प्यार करता है लेकिन इसकी पत्नी इसे नहीं चाहती और ये जो भी है अपने घर में लैंप की बजाए मौमबत्ती का इस्तेमाल करता है मैं बड़ी ही हैरानी से शर्लोक का मुताक रहा था अब तुम ये जरूर जानना चाहोगे कि मुझे ये सब कैसे पता चला सुनो ये हैट करीब तीन साल पुराना है इसकी क्वालिटी बहुत ही बढ़िया है यानि ये काफी महंगा है इसे उस समय वही आदमी खरीद सकता था जिसकी आर्थिक हालत अच्छी हो लेकिन यदि इस इनसान ने हैट के खराब होने के बाद भी दूसरा कोई हैट नहीं खरीदा उसी हैट से काम चला रहा है तो इसका सिर्फ एक ही मतलब हो सकता है कि आगे चल कर इसकी आर्थिक हालत खराब हो गई होगी कई जगह से हैट का रंग खराब हो जाने के बाद उसने उस पर काला रंग लगा रखा है इससे ये पता चलता है कि वो लोगों के सामने अपनी गरीबी को दिखाना नहीं चाहता जब मैंने हैट के अंदर लगे कपड़े यानि उसके अस्तर की जाँच की तो उसमें ताजे कटे हुए बालों को फसे देखा ये एक ही साइस के बारिक बालों के टुकडे थे जैसे किसी नाई की दुकान से कटेंग करवा कर लोटते समय किसी इनसान के सिर में लगे रह जाते हैं हैट के इसी अस्तर से नीबू वाली क्रीम की खुश्बू भी आ रही है लेकिन तुमने ये कैसे पता लगाया कि उसकी पतनी उसे प्यार नहीं करती क्या पता उसकी पतनी होई ही नहीं वो कुवारा भी तो हो सकता है नहीं मेरे दोस्त वो कुवारा बिल्कुल नहीं है इस हैट पर धूल की एक मोटी परत जमी हुई है ये धूल ब्राउन कलर की है जैसी कि आमतोर पर घरों में पाई जाती है बाहर सडकों पर जो धूल होती है वो काली या सलेटी रंग की होती है और किसी भी चीज पर धूल तभी जमती है जब उसकी देख भाल ना की जा रही हो कोई भी पतनी जो अपने पती को प्यार करती होगी वो हमेशा उसकी हैट को साफ करके रखेगी ये हैट काफी दिन तक घर के भीतर कहीं यूँ ही पड़ी रही होगी अगर उसकी पतनी उसका ध्यान रखती तो इस पर धूल नजर नहीं आती और ये बात तो बिलकुल मानने ल के लिए ले जा रहा था जरा याद करो बतक के पंजे में बंधा हुआ वो कार्ड जिस पर लिखा था मिसिस हेंरी बेकर के लिए वाह तुमने तो कमाल कर दिया शर्लॉक तुम्हारा विशलेशन कितना सटीक होता है एक दम ला जवाब लेकिन ये तो बताओ कि मोंबती जला बहुत आसान था हैट कई जगहों से जली हुई है जिसका सीधा सा मतलब है कि घर में मोंबती जलाई जाती है जब हैट लगा कर कोई व्यक्ति हाथ में मोंबती उठा कर इधर उधर जाता है तो उसकी लौ चेहरे तक उची उठी होती है और तभी अंजाने में वो कई बार ह हैट को छू जाती है इस तरह के जलने के और काले धुए के इस हैट पर पांच-छे जगह निशान है हालांकि उन्हें काले रंग से छुपाया भी गया है अभी होमस ने अपनी बात पूरी ही की थी कि तभी कमिशनर पीटरसन कमरे में दाखिल हुए हम दोनों का अभिवाद करने के बाद उन्होंने शर्लक से पूछा क्या उस हैट वाले का कुछ पता चला हम उसी बारे में चर्चा कर रहे थे होमस ने बताया एक मिनिट ये तो बतक के भुनने की खुश्बु आ रही है मैंने तुम्हें उसके मालिक का पता लगाने के लिए बतक दी थी और तुम बेशर्म की तरह उसे खाने की तयारी कर रहे हो कमिशनर ने गुस्से और हैरानी से कहा आप गलत समझ रहे हैं कमिशनर बात दरसल कुछ और ही है मेरे पास बतक को रोस्ट करने के अलावा और कोई चारा नहीं था जरा रुकिए मैं आपको कुछ दिखाता हूँ तब शायद आप इस बात को बेहतर तरीके से समझ पाएं इतना कहकर होम्स ने अपनी जेब में हाथ डाल कर कोई चीज बाहर निकाली और हथेली को कमिशनर के ठीक सामने फैला दिया उसके हथेली पर नीले रंग का एक शानदार हीरा चमचमा रहा था और चहरे पर एक अर्थ पोन मुस कान दिखाई दे रही थी ये क्या है कमिशनर और मैंने लगभग एक साथ पूछा नीले रंग का हीरा लेकिन हैट और बतक के बीच में ये हीरा कहां से आ गया क्या ये हैट में था जी नहीं ये बतक में था बतक में था क्या मतलब अब ये मत कहना कि तुम जानवरों के मेरा कोई इरादा नहीं है दर असल मुझे उसके गले में एक जगह कुछ नीलापन दिखाई दे रहा था और उसका गला कुछ सूजा हुआ सा था तब मुझे लगा कि वहां जरूर कुछ ना कुछ है और वो क्या है इसका पता उसको काटे बिना नहीं लगाया जा सकता था इसलिए मुझे उसे काटना ही पड़ा और काटने पर मुझे ये हीरा वहां मिला और फिर कटी हुई बतक का भूनने के अलावा भला और क्या उपियोग हो सकता था ये हीरा तो बेहद कीमती है कमिशनर ने हीरे को हाथ में उठा कर उलट-पुलट कर देखते हुए कहा क्या इसे देखकर आपको कोई केस याद आ रहा है हाँ बिलकुल ये मोरकर की महरानी का बहुत प्रिय हीरा है ब्लू कारबंकल ये हीरा होटल कॉस्मोपॉलिटन से चोरी हुआ था अखबारों में इसकी खोज के लिए विग्यापन भी दिया गया था और इसको ढूंड कर लाने क लिए बहुत बड़ा इनाम भी रखा गया था सिर्फ पांच दिन पहले ही इसकी चोरी के आरोप में जॉन हॉर्णर नाम के एक प्लंबर को गिरफतार भी किया गया है उसके खिलाफ पूरे सबूत भी मिले थे वो इस समय जेल में है कमिशनर ने बताया और ये है अखबार म उनके सामने फैला दिया अखबार में छपी खबर इस तरह से थी होटल कॉस्मोपॉलिटन से ब्लू कार बंकल की चोरी में प्लंबर जॉन हॉर्णर गिरफतार हमारे सूतरों से मिली जानकारी के मताबिक होटल के मुख्य अटेंडेंट जेम्स राइडर ने इस बात का दिया कि प्लंबर जॉन हॉर्णर उस दिन महारानी के ड्रेसिंग रूम में गया था अटेंडेंट खुद भी उसके साथ गया था लेकिन बाद में वो अपने किसी काम से चला गया और जब वो वापस लोटा तो जॉन हॉर्णर वहां से गायब हो चुका था कमरे की तिजोर टूटी हुई थी एक प्लंबर के पास उसे तोड़ने के सभी औजार मौजूद हो सकते थी राइडर ने उसी समय अलाम बजा कर चोरी के बारे में सबको सूचना दी और उसी दिन शाम को पुलीस ने जॉन हॉर्णर को गिरफतार कर लिया लेकिन उसके पास से ब्लू कार ब जरा देखिए ये नीला हीरा यहां हमारे पास है इसकी चोरी के इलजाम में एक शक्स सजा काट रहा है ये हमें मिला है एक बतक के गले में बतक हमारे पास पहुँची है संयोग से हेंरी बेकर नाम के किसी इनसान के द्वारा जो एक गंदा हैट पहनता है और जिसके बारे म बातें करकर के मैं वाटसन को इतनी देर से बोर कर रहा हूँ। अब सवाल ये है कि ये नीला हीरा उस हेंरी बेकर नाम के आदमी के पास पहुचा कैसे। ये पता लगाने के लिए उसका मिलना बहुत जरूरी है। इसलिए हमें तुरंत अखबारों में एक विज्यापन देना होगा। लेकिन अगर विज्यापन देने से काम ना चला तो मतलब अगर वो इनसान अखबार पढ़ता ही ना हो या संयोग वश उसने उसी दिन का अखबार ना देखा तो फिर हम क्या करेंगे। फिर हम उस तक पहुचने का कोई दूसरा रास्ता निकाल लेंगे। हम इस विज्यापन में लिखेंगे क्या। मैंने उत्सुकता से पूछा। मेरे विचार में मुझे एक कागज और पैंसिल की जरूरत है। मैंने उसे कागज और पैंसिल लाकर दे दिया। होम्स ने उस पर लिखा। गौज स्ट्रीट पर क्रिसमस की सुभा एक काला हैट और एक बतक पाई गई है जो किसी हेंडरी बेकर की है। यदि हेंडरी बेकर इस विज्यापन को पढ़ें तो 221 भी बेकर स्ट्रीट से आकर अपनी चीज़ें ले सकते हैं। हमारी सफलता इस बात पर निर्भर करती है कि वो इसे पढ़े तभी वो इन्हें लेने के लिए यहां आएगा। इसके बारे में बता दे। लेकिन ये समाचार आज शाम के अख़बार में जरूर छप जाना चाहिए। ठीक है मिस्टर होम्स मैं ये काम तुरंत पूरा करवाता हूँ। लेकिन इस हीरे का क्या करना है। कमिशनर ने पूछा, अब ही इसे मेरे पास ही रहने दे मिस्टर पीटरसन और आपको एक काम और भी करना होगा। शाम से पहले मुझे एक दूसरी बतक भिजवानी होगी ताकि यदि वो इनसान मेरे पास आए तो मैं उसे उसकी सारी चीज़ें लोटा सकूँ। ठीक है, मैं सारा इंतजाम करता हूँ। इतना कहकर पीटरसन बाहर निकल गए। शरलोक ने उस हीरे को हाथ में उठाया और बोला, सच मुच ये इतना आकरशक और बेश कीमती है कि किसी का भी मन इसे चुराने के लिए ललचा सकता है। इसके काले इतिहास को मैं अच्छी तरह जानता हूँ। इसके पीछे दो लोगों का कतल हो चुका है। एक इनसान आत्म हत्या कर चुका है। कई बार इसे लूटने की नाकाम कोशिशें हुई है। मुझे समझ नहीं आता कि ऐसा खूनी इतिहास रखने वाले हीरे को अगर कोई चुरा लेगा तो उसे क्या हासिल होगा। अभी के लिए मैं इसे अपने लौक अप में रख देता हूँ। और हाँ, हमें महरानी को भी सूचित कर देना चाहिए ताकि वो चैन की सांस ले जॉन हौर्णर के बारे में तुम्हें क्या लगता है हॉम्स, क्या वो निर्दोश होगा। मैंने पूछा। इस बारे में अभी मैं कुछ नहीं कह सकता। तो क्या हैंरी बेकर चोर होगा। नहीं, मुझे नहीं लगता, मुझे लगता है कि उसे तो शायद पता भी नहीं होगा कि इस बत्तक में कोई कीमती हीरा भी है, यदि वो हमारा विज्यापन पढ़कर हमारे पास आएगा, तो कुछ ही मिन्टों में इस बात का हमें पता चल जाएगा, यानि फिलहाल इस केस के बारे में करने के लिए तुम्हारे पास कुछ नहीं है, नहीं, बिलकुल नहीं, तो ठीक है, मैं अपने एक मरीज को देखने जा रहा हूँ, लेकिन शाम को इस केस का अंजाम देखने जरूर आउंगा, इतना कहकर मैं वहां से निकल गया, शाम को जब मैं वापस बेकर स्ट रहा था, मुझे हेंरी बेकर कहते हैं, हमें आपका ही इंतजार था, क्या ये हैट आपका है, शर्लोक ने कहा, जी हाँ, मेरा ही है, उस समय में घबरा कर इसे छोड़ कर चला गया था, उसने अपने हैट की तरफ देखते हुए कहा, उसका लहजा बेहद ही विनम्र और शाली चोटे छोटे थे, और उसने कुछ दिन पहले ही कटिंग करवाई थी, जैसा कि शर्लोक ने बताया था, हमने आपका हैट तो संभाल कर रखा, लेकिन आपकी बतक को हम खा गए, इतनी देर तक उसे संभाल कर रखना संभव नहीं था, ओ, दरसल उसे में अपनी पतनी को उप उसका इंतजाम हो पाया था, लेकिन खेर, मैं तो दोनों ही चीजों को खो चुका था, अब कम से कम मुझे मेरा हैट तो मिला, ये मेरे पुराने अच्छे दिनों की इकलौती यादगार है, हेंरी बेकर ने कहा, वैसे हमने आपके लिए दूसरी बतक का इंतजाम करवा दिय लेकिन फिर भी, अगर आप चाहें, तो हमने उसके टूटे हुए पंक, पंजे, चोंच और पेट की आंते वगरा संभाल कर रखे हैं, आप चाहें तो उन्हें ले सकते हैं, शर्लोक ने ऐसा बेहुदा मजाक क्यों किया, ये मेरी समझ के बाहर था, ऐसी बात सुनकर वो अब आप अपनी हैट ले सकते हैं, और वो रही आपकी बतक, आपका बहुत-बहुत धन्यवाद, हेंरी ने कहा, क्या आप मुझे बता सकते हैं, कि आपने वो प्यारी बतक कहां से खरीदी थी, वो एक बड़ी ही अच्छे किस्म की बतक थी, मुझे अकसर खरीदनी होती है, तो मैं सोच रहा हूँ कि भविश्य में मैं भी वहीं से खरीदूंगा, फॉम्स ने बेकर से प्रश्न किया, इसके लिए आपको गूज क्लब का मेंबर बनना होगा, ये क्लब अलफा इनके पास है, धन्यवाद मिस्टर हेंरी, ठीक है, तो मैं चलता हूँ, इतना कहकर हेंर वहाँ से चला गया, मैंने प्रश्न वाचक निगाहों से शर्लोक की तरफ देख कर पूछा, जब वो यहाँ आही गया था, तो तुमने उसे जाने क्यों दिया, क्योंकि मैं उसे देख कर ही समझ गया था, कि वो हीरे के बारे में कुछ नहीं जानता, इसलिए मैंने उसे बत होती कि उसमें उसे उसका हीरा शायद मिल जाए, और वैसे भी अगर उसे मालुम था कि बतक के अंदर इतना कीमती हीरा था, तो वो उसे यूँ छोड़ कर पल भर में भागना जाता, उसे वापस पाने की कोई ना कोई कोशिश वो जरूर करता, मैंने सहमती में सिरहला दिया इसके बाद 15 मिनट में हम लोग एलफा इन पर बने गूस कलब में पहुँच गए, इस कलब का नाम था ब्लूम्सबरी, वहाँ पहुँचकर होम्स ने दो गिलास बीर का ओडर दिया, जब वेटर बिल लेकर आया, तो शर्लोक ने उससे कहा, आपकी बीर भी आपकी बतक की ह तरह स्वादेश्ठ थी, क्या मतलब, हम लोग बतक नहीं बेचते सर, वेटर ने कहा, हाँ हाँ मैं जानता हूँ, हमें अभी कुछ देर पहले ही, मिस्टर हेंरी बेकर ने आपके कलब के बारे में बताया है, वो आपके कलब के सदस्य हैं, ओ अच्छा, लेकिन वो बतक हैं ह एक व्यापारी ब्रेकिन रिज से खरीदी थी, उसके बाद हम दोनों वहाँ से कॉवेंट गार्डन मार्केट के लिए चल पड़े, शर्लोक ने कहा, अब इस ब्रेकिन रिज की तलाश करनी होगी, क्योंकि इस केस में एक निर्दोश इंसान को साथ साल की सजा हो सकती है, जल्दी ही हम कॉवेंट गार्डन मार्केट में एक दुकान के सामने खड़े थे, जिस पर ब्रेकिन रिज का नाम लिखा था, हमें इसी एजेंट की तलाश थी, उस समय वो अपनी दुकान बंद कर रहा था, होम्स लपक कर उसके पास पहुँचा और अपने चिर परिचित अंदाज में बोला, नमस्कार महुदय, आप कैसे हैं, आज काफी ठंड है, उस व्यक्ती ने अपना सिर हिलाया, और सवालिया निगाहों से होम्स की तरफ देखा, होम्स ने उसकी दुकान के खाली स्लैब की तरफ इशारा करते हुए कहा, मैं यहां बतक लेने आया था, ले उकानदार ने कहा, ओ, आप तो मुझे निराश कर रहे हैं, मैं किसी की सिफारिश पर बड़ी दूर से यहां आपके पास बतक लेने आया था, किस की सिफारिश पर, एलफा के मालिक की, ओ, हाँ, मैंने उसे एक दरजन बतकें बेची थी, बड़ी ही नायाब बतकें थी वो, आपको वो कहां से मिली थी, ये देखकर मेरी हरानी की सीमा न रही, कि इस मामूली से प्रशन को सुनकर गुसे से उसके जबड़े भिंच गए, और वो होमस से बोला, क्या बात है मिस्टर, कहना क्या चाहते हो, सीधे सीधे शब्दों में कहो, मैं बिलकुल सीधे शब्दों मैं ही कह रहा हूं, मैं बस ये जानना चाहता हूं, कि जो बत्तक हैं, तुमने अलफा में भीजी थी, उन्हें तुमने कहां से खरीदा था, और अगर मैं ना बताऊं तो, क्या कर लोगे मेरा, ये कोई बहुत बढ़ा मसला नहीं है, मुझे समझ नहीं आ रहा, कि इतनी तुम्हें भी ऐसे ही गुस्सा आ रहा होता, जब मेरी सप्लाई की हुई चीज में कोई कमी नहीं है, जब मैं अच्छा माल सप्लाई कर रहा हूं, तो फिर उसके बाद प्रॉबलम क्या है, कभी कोई आ कर पूछता है, कि वो बत्तकें कहां गई, वो बत्तकें तुमने किसक मैं बार बार यही सब बातें सुनते सुनते परिशान हो गया हूं, ऐसी आखिर क्या हीरे मोती जड़े हैं उन बत्तकों में, जिसके लिए लोगों ने इतनी हाय तौबा मचा रखी है, देखिए महोदय, आपको कौन लोग परिशान कर रहे हैं, मैं नहीं जानता, ना ही मेर उन से कोई संबंध है, मेरे लिए तो बस इतनी सी बात है, कि अगर आप मुझे ये बात नहीं बताएंगे, तो मैं अपनी शर्थ हार जाऊंगा, बस मेरा मानना है कि मुझे बत्तकों के पालन पोशन के बारे में बहुत जानकारी है, और मैंने अपने दोस्त से पांच डॉ की शर्थ लगाई थी, कि वो बत्तक जो हमने खाई, उसे किसी शहर में नहीं, बलकि गाउं में पाला गया था, ठीक है, तो तुम शर्थ हार गए, क्योंकि वो बत्तक शहर में ही पली हुई थी, दुकानदार ने गुस्से से उत्तर दिया, ऐसा हो ही नहीं सकता मेरे दोस्त मैं जानता हूँ, तुम गुस्से में ऐसा कह रहे हो, मेरी बात कभी गलत हो ही नहीं सकती, जब मैंने कह दिया कि ऐसा है, तो ऐसा है, मैं नहीं मानता, ये बात विश्वास करने लायक है ही नहीं, तुम सिर्फ मुझे यहां से भगाने के लिए ऐसा कह रहे हो, तुम्हें क् कि तुम बतकों के बारे में मुझसे ज्यादा जानते हो। मैं बच्पन से यही काम करता आ रहा हूं। मैं फिर से कहता हूं कि वो सारी बतकें जो मैंने अलफा को भीजी थी, वो सब शेहर की पली हुई थी। कि यह शर्ट मैं ही जीतूंगा, लेकिन तुम्हारे जैसे धीट और जिद्धी आदमी को सबक सिखाने के लिए मेरे पास कोई और तरीका भी नहीं है। इतना कहकर उसने अपने नौकर बिल को आवाज लगाई और उसे दुकान का बही खाता लाने के लिए कहा। लड़का अं ये उन लोगों की लिस्ट है जिनसे मैं सामान खरीदता हूँ। देखा, इस पेज पर सारे गाम वाले सप्लायर्स की लिस्ट है और उनके नाम के आगे जो नंबर लिखे हैं, वो बताते हैं कि बड़ी वाली कॉपी में उनका खाता किस पेज नंबर पर है। अब ये देख मिसिस ओक्षोट 117 ब्रिक्स्टन रोड 249 होमस ने पढ़ा, बिल्कुल ठीक, अब जरा ये नंबर इस बड़ी कॉपी में खोलो, होमस ने बड़ी कॉपी में 249 नंबर का पेज खुला, ये देखो, यहां लिखा है ना, मिसिस ओक्षोट 117 ब्रिक्स्टन रोड अंडे और म कब है, 22 दिसंबर को 24 बतकें 7 डॉलर के रेट से खरी दे गए, बिल्कुल ठीक, और इसके नीचे, इसके नीचे क्या लिखा है, आलफा क्लब के मिस्टर विंडी गेट को 12 डॉलर के रेट पर बेची गए, मिल गया जीता जाकता सबूत, अब बोलो, अब तुम्हें क्या कह होम्स का चेहरा ऐसे उतर गया, जैसे कोई मर गया हो, उसने बिना एक भी शब्द बोले, अपनी जेब में हाथ डाला, और एक नोट निकाल कर उसकी तरफ फेक दिया, उसका अभिन इतना शानदार था, कि इस समय अगर कोई भी उसे देखता, तो यही समझता, कि वो एक ऐस जिद्धी आदमी है, जो शर्थ हार जाने और अपना गरू तूट जाने के बाद, इतना निराश और हताश हो गया है, एक शब्द भी बोल नहीं पा रहा है, वो मेरी तरफ मुड़ा, और उसने आख से मुझे इशारा किया, और हम दोनों धीमे कदमों से वापस जाने के ल दुकान पर जगड़ा हो रहा था, हम तेजी से वापस वहाँ पहुँचे और हमने देखा कि एक भारी चेहरे वाला व्यक्ति ब्रेकिन रिट से जगड़ा कर रहा था, वो जोर-जोर से चिला-चिला कर कहे रहा था, अगर अब तुमने मुझे नहीं बताया कि मिसेज कर लाई हुई बतक हैं, तुमने किस-किस को और कहां-कहां बेची हैं, तो मैं तुम्हारी जान ले लूँगा, लेकिन तुम ये सब क्यों जानना चाहते हो, दुकान दार ने पूछा, उनमें से एक बतक मेरी थी, जो गलती से तुम्हारे पास चली गई, तो उसके लिए मै क्या करूं, उसके लिए मिसिस ओक्षॉट के पास जाओ, तुम बस मुझे उन लोगों के नाम पते बता दो, जिनको तुमने वो बतक हैं बेची हैं, बाकी काम मैं खुद कर लूँगा, अगर तुम फोरन यहां से नहीं निकले, तो मैं तुम्हें एक पता तो जरूर ही बत दूँगा, अस्पताल का, दुकानधर उससे भी चारगुना तेज आवाज में चिलाया, हम इनकी लडाई में यहां क्या कर रहे हैं, मैंने होम से पूछा, इनकी लडाई के कारण हमारा मिसिस ओक्षॉट के यहां जाने का फालतू का चकर बच गया, क्या मतलब, अब ही पत पकड़ लिया, उसने घूर कर शर्लॉक को देखा और बोला, यह मेरा और उसका आपसी मामला है, तुम बीच में बोलने वाले कौन हो, क्या चाहिए तुम्हें, शर्लॉक बड़े आराम से बोला, तुम्हारी बत्तक के बारे में वो वाकई कुछ नहीं जानता, अगर तुम हैं उसके बारे में जानना है, तो इस जगह से बाहर चलो, तुम कौन हो, और उसके बारे में क्या जानते हो, और कैसे जानते हो, उसकी आखें अश्चरे से चोड़ी हो गई थी, मेरा नाम शर्लॉक होम्स है, और मैं वो सब जानता हूँ, जिसे कोई नहीं जानता, यह जानते हो, यही कि तुम उस बत्तक का पीछा क्यों कर रहे हो, जिन्हें ब्रेकन रिज, मिसिस ओक्षोट के पोल्टरी फार्म से खरेद कर लाया था, मैं यह भी जानता हूँ, कि उन बत्तकों को, इसने एलफा कलब के मिस्टर विंडिगेट को बेचा, वहां से एक बत्तक चली गई कलब के एक मेंबर हैंरी बेकर को, और तुम्हें उसी बत्तक की तलाश है, यह सुनकर उस आदमी का चेहरा सफेद पड़ गया, क्या मतलब, उस बत्तक में ऐसी क्या बात है, मैं भला ऐसा क्यों करूँगा, मुझे नहीं पता तुम क्या बक रहे हो, यदि मैं बक तो ठीक है, अब तुमसे कल पुलीस के साथ मुलाकात होगी, नहीं नहीं, रुको, वो आदमी अब वाकई डर गया था, तो फिर मेरे विचार में हमें किसी ऐसी जगह चलना चाहिए, जहां तुम सारी बातें मुझे खुल कर साफ साफ बता सको, वो आदमी बिल्कुल चाप सिर जुका कर खड़ा रहा, यानि वो हमारे साथ बेकर स्ट्रीट आने के लिए तयार था, हमने एक घोडा गाड़ी पकड़ी और घर पहुँचने के बाद आराम से अपने अपनी कुर्सियों पर बैठ गए, तब होमस ने उससे पूछा, आप सबसे पहले अपना ना पड़ा, कुछ पल वो आदमी कुछ नहीं बोला, फिर निगाहें चुराते हुए धीमे स्वर में बोला, मेरा असली नाम जेम्स राइडर है, बहुत बढ़िया, मैं जानता हूँ, तम होटल कॉस्मोपॉलिटन के मुख्य अटेंडेंट हो, अब मुझे वो सारी बातें ये सोच कर बताते चलो, कि मैं पहले सही सब कुछ जानता हूँ, इसलिए मुझसे कुछ भी छुपाने की कोशिश मत करना, जी मैं समझ गया, उसने कहा, तो सबसे पहले ये बताओ, कि क्या तुम है एक विशेश बत्तक की तलाश है, उस बत्तक की जिसकी पूँच पर एक काली जाएन है? जी हाँ, पता नहीं वो कहाँ चली गई, क्या आपको मालूम है? वो यहाँ आ गई, मेरे पास. यहाँ? आपके पास? हाँ, वो बड़ी ही नायाब बत्तक थी, भले ही वो मरी हुई थी, लेकिन यहाँ आकर उसने नीले रंग का एक चम-चमाता हुआ अंडा दिय अंडा? दर के मारे उस आदमी का चेहरा पीला पड़ गया था. हाँ, लो, तुम भी उसे देखो. इतना कहकर, शर्लोक ने वो नीला हीरा निकाल कर उसकी आँखों के सामने कर दिया. वो भौचका रह गया. तो, मिस्टर राइडर, तुम पहचान ही गए होंगे, कि यह हीरा मोरकर की महरानी का है, जिसे पिछले दिनों चुरा लिया गया था. और इसकी चोरी के अलजाम में, एक निर्दोश प्लंबर जेल में बंध है. तुम ये भी समझ गए होंगे, कि अब तुम्हारा खेल खत्म हो चुका है. सारी सच्चाई सामने आ चुकी है. बस कुछ चीज शर्लोक के पैरों पर गिर पड़ा और रोने और गिर गिराने लगा. प्लीज मुझ पर रहम कीजिए. मेरे बुढ़े माता पिता के बारे में सोचिए. अगर मुझे जेल हो गई, तो वे रो रोकर मर जाएंगे. मैं सौगंध खाता हूँ. आगे से कभी ऐसा कोई काम नहीं करूंगा. हीरे को चुराने के बाद से ही मेरी आत्मा मुझे धिकार रही है. महरानी की मेड कैथरिन ने मुझे उस हीरे के बारे में बताया और उसकी इतनी तारीफ की कि मेरा दिल ललचा गया. मैंने रातों रात अमीर बन जाने की योजना बना ली. पुलीस को धोखा देन के लिए मैंने प्लंबर जॉन होडनर को बादरूम की फिटिंग ठीक करने के लिए वहाँ भेजा. और वो बेचारा इस जाल में फस भी गया. लेकिन तब से मेरी आत्मा पर बहुत भारी बोज है. मैं हीरे को इसलिए ढूंड रहा था. ताकि उसे पुलीस तक पहुँचा क जॉन को जेल से छुड़वा सकूँ. मेरी बात का यकीन कीजिए. मैं सब कुछ बता दूँगा. लेकिन प्लीज मुझे पुलीस के हवाले मत कीजिए. इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे. फिलहाल तो मुझे ये बताओ कि ये हीरा बत्तक में कैसे पहुँचा और बत कि क्या कैसे हुआ. मैं कोई पेशेवर अपराधी नहीं हूँ. इसलिए हीरे को चुराने के बाद मेरे सामने सबसे बड़ी समस्या थी कि मैं इसे पुलीस और दूसरे लुटेरों से छुपा कर कहां और कैसे रखूँ. अगर किसी को इसके बारे में पता चल जाता, तो शाय को ले जाने के लिए उसे छुपा कर ले जाना जरूरी था. मुझे लगा ये बहुत मुश्किल काम है. मैं बुरी तरह घबरा गया. मैं अपने किये पर पच्टा रहा था. इसी उधेड बुन में डूबा, मैं अपनी बहन के घर गया. मेरी बहन पोल्टरी फाम चलाती है. मैंने होटल में चोरी की बात बता कर उस बात को टाल दिया. लेकिन उसे ये नहीं बताया कि वो चोरी मैंने ही की है. जब मैं वहां बैठा था तो उसकी मुर्गियां और बतकें मेरे आसपास दाना खाते हुए घूम रही थी. उन्हें देखकर मेरे दिमाग में एक आइडि किया था. मैंने वो हीरा एक खास निशान वाली एक बतक को खिला दिया. ये सोच कर कि जब मेरी बेहन मुझे बतक लेने को कहेगी तो मैं आकर इसी को ही ले जाऊंगा. मैंने हीरे को बतक के गले से जब नीचे उतरते हुए देख लिया तो चैन की सांस ली. कुछ देर को उसका वाइदा याद दिलाया. उसने मुझसे पूछा कि मुझे कौन सी बतक चाहिए. मैंने उसे बताया कि मुझे सफेद रंग की बतक चाहिए जिसकी पूछ पर एक काली लकीर हो. उसने कहा कि मैं अपनी पसंद से जो चाहे बतक उनमें से छाट लूँ. मेरी खुशी क ठिकाना ना था. मैंने काली लकीर वाली सफेद बतक को पकड़ा और घर आकर उसे मार डाला. लेकिन मैं ये देखकर हैरान रह गया कि उसके अंदर हीरा नहीं था. मैंने बड़ी बारी की से उसके एक-एक हिससे की जाच की. लेकिन हीरा उसमें था ही नहीं तो मिलता कहां से मुझे लगा कि मैं गलत बतक ले आया हूँ मैं तुरंत भागा भागा अपनी बहन के यहां वापस गया लेकिन वहाँ अब एक भी बतक नहीं थी ये देखकर मैं दहशत के मारे चिला पड़ा वो सारी बतक हैं कहां चली गई वो सब तो बेक गई मेरी बहन ने कहा उन्हें कौन ले गया मेरा पर्मानेंट ग्राहक ब्रेकिन रिज ओफो क्या उसमें एक और ऐसी बतक थी जिसकी पूँच पर काली धारी हो हाँ एक और थी क्या हुआ तुम क्यों पूँच रहे हो मेरी बहन ने पूचा कुछ नहीं मुझे वैसी ही एक बतक और चाहिए थी जोड़ा बनाने के लिए मैं तेजी से भागा भागा ब्रेकिन रिज के पास पहुचा और उससे बतक के बारे में पूचा वो दिमाग का थोड़ा अख़ड था उसके पास कुछ ही बतकें बची थी उसने किसको दी थी या तो ये बात वो जानता नहीं था या बताना नहीं चाहता था उसने बड़ी मुश्किल से एक दो के बारे में बताया लेकिन जब मैं उनके मालिकों के पास पहुचा तो उनमें वो बतक नहीं थी ब्रेकिन रिज मुझे सारी बत्तकों के बारे में नहीं बता रहा था इसलिए मुझे उस पर गुसा आ गया और मैंने उस वक्त उसका गला पकड़ लिया था सहियोग से आप भी उस वक्त वहीं थे उसके बाद की कहानी तो आपको मालूम ही है हम अब तुम एक काम करो तुम यहां से तुरंत चले जाओ क्या मतलब मैं कुछ समझा नहीं वो हैरानी से शर्लोक का चेहरा देख रहा था कुछ कहने की जरूरत नहीं चले जाओ यहां से जेम्स राइडर बिना कुछ बोले वहां से चला गया तो तुमने देखा वाटसन कि आखिर हमारे हाथ असली अपराधी तक पहुँच ही गए होमस ने मुझसे कहा हाँ वो तो मैंने देखा लेकिन तुमने उसे जाने क्यों दिया देखो मेरे दोस्त ये बात बिलकुल सच है कि इसने एक निर्दोश को मुसीबत में डाला था लेकिन फिर भी मैंने उसे जाने दिया क्योंकि उसे अपनी गलती का एहसास हो गया था वो बहुत डरा हुआ था और उसकी आखों में सच्चा पश्चाताब था वो भविश्य में ऐसी गलती कभी नहीं करेगा सजा का अर्थ व्यक्ति में सुधार लाना होता है और फिर ये क्रिसमस का आवसर है यानि क्षमा करने का दिन हीरा मिल चुका है और हीरा एक बतक के पेट से मिला है ये बात कमिशनर पीटरसन का बयान साबित कर देगा जॉन होर्नर के खिलाफ कोई पुखता सबूत नहीं है इसलिए अधालत की कारेवाही में वो निश्चित ही छूट जाएगा और ये मैं अच्छी तरह जानता हूँ कि पुलीस इतनी पक्की इन्वेस्डिगेशन करके कभी उस कहानी तक नहीं पहुँच पाएगी जहां तक तुम जा पहुँचे हो क्योंकि तुम दग्रेट डिटेक्टिव शर्लोक होम्स हो और शर्लोक होम्स की आँखों से कुछ छुपा नहीं रहता मैंने बड़े ही नाट की अंदाज में कहा ये तुम्हारे व्यक्तिगत विचार है मेरे दोस्त इस बारे में मैं कुछ नहीं कहूंगा और अब जब सारा काम हो चुका है तो क्यों ना हम उन बाकी की बत्तकों का पीछा करना छोड़ कर सिर्फ उस एक का पीछा करें जो ना जाने कब से रसोई में हमारा इंतजार कर रही है दोस्तों ये कहानी आपको कैसी लगी मुलाकात होगी तब तक के लिए अलविदा